दोस्तों, आज के इस वीडियो में बात करना चाहूंगी gap थ्योरी के बारे में। gap क्या होते हैं, ये कितने टाइप्स के होते हैं, मार्केट में फॉर्म क्यों होता है और कैसे आपको ट्रेड करना है, मीन्स कि एसएल टारगेट क्या होगा, एवरीथिंग इन डिटेल आज के इस वीडियो में बात करेंगे, तो आप लोग वीडियो में बने रहना। सबसे पहले चलते हैं बोर्ड पे और बोर्ड पे समझते हैं। ओके, देखो gap क्या होता है, काफी ये कॉमन है, ठीक है। पहले समझो gap फॉर्म क्यों होता है, ठीक है। आज मार्केट की क्लोजिंग होती है हंड्रेड पे फॉर एग्जाम्पल, ओके, और क्लोजिंग के बाद हो सकता है कुछ पॉजिटिव न्यूज आ जाए, ठीक है, कहीं पे भी, आपके कंट्री में भी या ग्लोबली कहीं पे भी, तो हो सकता है उसका इंपैक्ट आपके चार्ट पे कल दिखे, आपके मार्केट पे कल दिखे, ठीक है। तो इसी की वजह से क्या होता है, gap फॉर्म होता है। यदि कोई पॉजिटिव न्यूज आता है तो उस दिन क्या होगा, नेक्स्ट डे मार्केट क्या होगा, यहाँ पे gap ओपन कर सकता है, ठीक है। हंड्रेड पे क्लोजिंग हुई थी, नेक्स्ट डे हो सकता है हंड्रेड ट्वेंटी पे ये ओपन हो, कहाँ पे, हंड्रेड ट्वेंटी पे ओपन हो, ठीक है। ओपन होने के बाद Open low सेम हो सकता है। तो यहाँ पे देखो आखिर ये gap क्यों ऐसे ही रह जाता है, ठीक है। तो साइकोलॉजी समझिए, मैक्सिमम जो, अ, रिटेल ट्रेडर हैं उनको क्या लगता है, जो gap आज फॉर्म हुआ है ये gap, ये gap फील हो सकता है। और आप देखोगे यूट्यूब पे भी देखोगे तो बहुत से लोग आपको यही समझाएंगे, ठीक है, कि gap जो यहाँ पे बना है ये gap फील हो सकता है। तो इसलिए ये लोग क्या करते हैं, यहाँ पे रिटेल ट्रेडर क्या करते हैं, सेल साइड में ट्रेड बनाते हैं। क्या करते हैं, सेल करते हैं, और यहीं पे ऑपरेटर बाय करता है, ठीक है, और मार्केट यहां से ऊपर। ओके, तो साइकोलॉजी समझ में आ गया। रिटेल ट्रेडर यहाँ पे सेल करते हैं, ये सोच के gap फील होगा, वहीं पे ऑपरेटर बाय करते हैं, और यहाँ पे बहुत अच्छा एक मारूबोजू कैंडल फॉर्म होता है मैक्सिमम केस में, ठीक है। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, जैसे ही Open low यदि सेम हो, क्या हो, Open low सेम हो, तो यहाँ पे आप चाहे तो बाय साइड में ट्रेड बना सकते हैं। बट यहाँ पे कुछ बातों का ध्यान रखना होता है, जैसे मार्केट ओपन हुआ नाइन फिफ्टीन में, ठीक है, कहाँ पे हंड्रेड ट्वेंटी के आसपास में, ठीक है। आपको देखना है नाइन फिफ्टीन से नाइन एटीन तक ये जो Open low है ये ब्रेक नहीं होना चाहिए। मीन्स कि जहां पे ओपन हुआ था वहीं से मार्केट यदि ऊपर जाता है, नाइन एटीन तक ब्रेक नहीं होता है, तो आप यहाँ पे एक स्मॉल एसएल के साथ में, मीन्स कि Open low हंड्रेड ट्वेंटी, ये क्या होगा, ये होगा एसएल, इस एसएल के साथ में आप बाय साइड में ट्रेड बना सकते हैं। हो सकता है नाइन एटीन में ये आपको कहाँ मिले, वन ट्वेंटी टू, वन ट्वेंटी थ्री कहीं पे भी मिल सकता है, ठीक है। तो आप यहाँ पे बाई कर सकते हैं। और टारगेट की बात करेंगे तो आप one is to one, one is to two, या फिर आप चाहें तो नाइन, सॉरी, आप चाहें तो इसको थ्री फिफ्टीन में बुक कर सकते हैं, ठीक है। ये जस्ट लाइक लॉटरी का टिकट होता है, एक छोटे से एसएल के साथ में बड़ा प्रॉफिट ले सकते हैं। बट आगे आपको बताऊंगी, हमेशा नहीं, ऐसा नहीं कि हमेशा Open low सेम हो तो वहां पे हमें बाय ही करना चाहिए, नहीं, आगे आपको डिटेल में बताएंगे कहां पे आपको बाय करना है, कहां पे बाय अवॉइड करना है। ओके, अब चलिए सेकंड केस में आते हैं। मार्केट आज क्लोज कहां पे हुआ, हंड्रेड पे, ठीक है।
ओवरनाइट क्या हुआ, कुछ निगेटिव न्यूज आ गया वर्ल्ड वाइज, ठीक है, कुछ, अ, मान लो कहीं पे टेररिस्ट अटैक हो गया, तो उसका इंपैक्ट आपके चार्ट पे नेक्स्ट डे देखने को मिल सकता है। नेक्स्ट डे हो सकता है मार्केट क्या करे, एक gap down ओपनिंग कर दे, क्लोज हुआ था 100 पे, ठीक है, और नेक्स्ट डे हो सकता है मार्केट यहाँ पे ओपन कहाँ पे हो जाए, 90 पे, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए 90 पे ओपन हुआ, अब लोगों को क्या लगेगा कि मार्केट यहाँ पे 90 पे ओपन हुआ है तो ये gap जो इसने फॉर्म किया 10 पॉइंट का, ये gap ये फील कर सकता है, तो क्यों नहीं यहाँ पे बाय साइड का ट्रेड बनाया जाए, ओके। और ये लोग यहाँ पे क्या करते हैं, बाय करते हैं, बट मार्केट क्या होता है, नीचे आ जाता है, क्योंकि ऑपरेटर यहाँ पे सेल करते हैं, ठीक है। जहां पे ओपन हुआ था 90 पे, ओपन है से मींस जहां ओपन हुआ वहीं से मार्केट नीचे आ जाता है। यदि ये क्या करे आपको 915 से 915 से 918, 100 पे क्या हुआ था, क्लोज हुआ था, ठीक है, क्लोजिंग से लेते हैं, और इसकी ओपनिंग कहां पे हुई थी, एक gap फॉर्म हुआ, ओपनिंग हुई थी 90 पे, ठीक है। तो यदि 915 से 918 तक ये ओपन हाई ब्रेक नहीं होता है तो आप यहाँ पे शॉर्ट सेल का ट्रेड बना सकते हैं। एक स्मॉल एसएल होगा आपका, कितना, आफ्टर 918 आप यहाँ पे सेल साइड का ट्रेड बना सकते हैं। एसएल क्या होगा, तो 90, जो ओपन हाई सेम था वही होगा आपका एसएल, ओके। टारगेट क्या लेंगे, तो यहाँ पे आप चाहे तो वन इज टू वन का, वन इज टू टू का, या फिर 315 में डायरेक्ट आप प्रॉफिट बुक कर सकते हैं, क्योंकि ये होता है जस्ट लॉटरी का टिकट। हो सकता है कि 918 में आपको ये मिले कहाँ पे, हो सकता है 88 पे मिले, 87 पे मिले, तो यहाँ से आपका जो एसएल हुआ ओनली कितना, 2 से 3 पॉइंट का, बट नीचे ये हो सकता है आपको डाउन साइड कहाँ पे, ये 85 भी आ सकता है, 80 तक भी आ सकता है, नीचे कहीं भी आ सकता है, ठीक है। तो यहाँ पे खोने को कुछ नहीं है बट पाने को बहुत कुछ है। ये जस्ट लाइक लॉटरी का टिकट होता है। बट अगेन बोलना चाहूंगी, एवरी ओपन हाई पे सेल नहीं करते हैं, ये सारा कुछ आगे आपको समझाएंगे, ठीक है। चलिए अब बात करेंगे gap कितने टाइप्स के होते हैं, उस, बट उससे पहले आपको थोड़ा सा चार्ट पे ले जाएंगे, ठीक है। यहां देखो आप, यहां पे देखिए, यहां देखिए ओपन लो सेम है, मार्केट ऊपर देख सकते हैं आप, मारुबोजू कैंडल फॉर्म हुआ है, ठीक है, डेली टाइम फ्रेम का चार्ट है। यहां देखो आप, यहाँ पे ओपन लो सेम है, गैप अप ओपनिंग के बाद भी आगे आपको समझाएंगे ब्रेकवे gap, उसमें इसको दिखाएंगे, ओके। गैप अप ऑन हुआ है, उसके बाद भी ओपन लो सेम है और मार्केट यहां से कितना अच्छा ऊपर गया आप देख सकते हैं, ठीक है। यहां देखो, यहां देखो ओपन हाई सेम है, मार्केट यहां से नीचे, ठीक है। तो आपको लगभग मैक्सिमम केस, मतलब आपको लगभग ये gap देखने को मिलता ही है, कभी इंडेक्स में कभी किसी स्टॉक में, ठीक है। देख सकते हैं जहां भी gap फॉर्म होता है बहुत अच्छा मूवमेंट देखने को मिलता है, मारुबोजू कैंडल फॉर्म होता है। अब समझते हैं gap कितने टाइप्स के होते हैं। तो gap मेनली टू टाइप्स के होते हैं, एक होता है ब्रेकवे gap, एक क्या होता है ब्रेकवे gap.
और सेकेंड होता है आपका रनवे gap, रनवे gap, ठीक है। अब समझो ब्रेकवे गैप, ब्रेकवे gap क्या होता है। ब्रेकवे gap, तो ब्रेकवे gap हमेशा आपको या तो रेजिस्टेंस या फिर सपोर्ट के पास में देखने को मिलता है, ठीक है। यहां समझिए, थोड़ा सा इसको डिलीट करते हैं, यहां समझना ब्रेकवे gap, ये क्या हो गया रेजिस्टेंस, ये हो गया सपोर्ट, ओके। यहां समझिए क्या होता है, जब कभी भी रेजिस्टेंस के ऊपर भी यहाँ पे एक gap फॉर्म हो और Open low सेम हो, ठीक है, तो यहाँ पे आप बाय साइड में ट्रेड बना सकते हैं। यहाँ देखिए रेजिस्टेंस कितना हो गया आपका 400, सपोर्ट 350, ठीक है। मार्केट की ओपनिंग कहाँ पे हुई है, gap up ओपनिंग हुई है 410 के आसपास में, ठीक है। यहाँ पे Open low सेम है, Open low कितना है 410 का, ठीक है। मार्केट ओपन हुआ, आपको देखना है 915 से 918 तक, यदि 915 से 918 तक Open low ब्रेक नहीं होता है तो आप यहाँ पे बाय साइड में ट्रेड बना सकते हैं। एसएल क्या होगा, एसएल होगा Open low सेम का, तो कितना है 410 का। हो सकता है 918 में ये आपको 415, 413, 415 के आसपास मिले, ठीक है। रेयर केस में होता है कि फर्स्ट कैंडल बहुत हाई, अ, मतलब मूवमेंट दिखा देता है, तो ऐसे इसी टाइप से आपको 2-3 मिनट के अंदर देखने को मिलता है, ठीक है। तो मान के चलो ये आपको मिलता है कहाँ पे 415 पे भी, तो फिर भी आपका जो एसएल है ओनली 5 रुपीज का है, बट वहां से हो सकता है वो आपका 420, 425, 430, 450 भी जा सकता है, क्योंकि बहुत अच्छा मुरुबुजू कैंडल फॉर्म होता है, ठीक है। तो टारगेट क्या लेना है, ऐसे आप इसका टारगेट ले सकते हैं, इसका भी मीन्स रेजिस्टेंस सपोर्ट के बीच में जो डिफरेंस होगा वो भी आप टारगेट ले सकते हैं। यहाँ पे कितना डिफरेंस है 50 पॉइंट का, ठीक है। तो यहाँ पे आप चाहें तो 50 पॉइंट का टारगेट भी अपसाइड में ले सकते हैं, ठीक है। एग्जिट का बहुत सारा रास्ता है, देखो वन इस टू वन भी आप ले सकते हैं, वन इस टू टू भी ले सकते हैं, चाहे तो आप तीन बज के पंद्रह मिनट पे भी एग्जिट हो सकते हैं, या फिर इसके बीच का जो डिफरेंस है ये भी आप ले सकते हैं। हमने पहले ही कहा खोने को कुछ नहीं, एसएल छोटा सा वो भी आप 918 में आप क्या करो, जब आप बाई करते हो कुछ देर के बाद उसको कॉस्ट टू कॉस्ट भी आप लगा सकते हैं, ठीक है। एसएल को आप पूरा आप राइट भी कर सकते हो, ओके। तो जब कभी भी क्या हो, डिस्टेंस के ऊपर में यदि कोई gap फॉर्म होता है यहाँ पे, तो आप क्या कर सकते हैं, बाय साइड में ट्रेड बना सकते हैं। सेम साइकोलॉजी यहाँ पे जो रिटेल ट्रेडर होते हैं वो क्या करते हैं, वो यहाँ पे सेल करते हैं, ये सोच के कि ये gap तो फिल होगा और मार्केट यहीं से ऊपर चला जाता है। सेकेंड थिंग, यहाँ पे देखो डिस्टेंस था यहाँ पे 400 और सपोर्ट 350, ठीक है, यदि यहाँ पे क्या हो, सपोर्ट के पास में यहाँ पे क्या हो, नेक्स्ट है सपोर्ट के नीचे यदि मार्केट ओपन होता है, ओपन हाई सेम होता है यहाँ पे, ठीक है, तो आपको देखना है कि 915 से 918 तक, क्या देखना आपको, 915 से 918 तक यदि ओपन हाई ब्रेक नहीं होता है तो यहाँ पे आप शॉर्ट सेल का ट्रेड बना सकते हैं। एसएल क्या होगा, ओपन हाई का सेम। आपको देखना है ट्रेड कब लेना है, आफ्टर 918, 918 के बाद आपको ट्रेड लेना है। एसएल क्या होगा, तो ओपन हाई सेम जो भी होगा वही आपका एसएल होगा, ठीक है। यहाँ पे फॉर एग्जांपल यहाँ पे हो सकता है ये 340 के पास में ये ओपन हो, ठीक है, तो 918 में ये हो सकता है मे बी आपको थोड़ा सा नीचे 337 के आसपास मिले, ठीक है, 336 मिले, तो यहाँ पे आप सेल कर सकते हैं। और टारगेट चाहे तो one is to one, one is to two, या फिर आप 315 में प्रॉफिट बुक कर सकते हैं, या फिर इसके बीच का जो डिफरेंस है वो भी आप ले सकते हैं। हो सकता है सेम डे नहीं है, नेक्स्ट डे टारगेट है, ये भी हो सकता है। यदि टारगेट बड़ा हो तो नेक्स्ट डे भी आ सकता है। ऐसे मैक्सिमम केस में क्या होता है, मारुबोजू कैंडल फॉर्म होता है। ओके, इसको दोस्तों चार्ट पे समझते हैं। तो यहाँ पे देखिए ब्रेकवे gap, ओके, यहाँ पे देखो आप लोग, यहाँ पे क्या है, एक रेजिस्टेंस है, ठीक है, क्या है, एक रेजिस्टेंस है और यहाँ पे सपोर्ट है। कल हो के नेक्स्ट डे क्या हुआ है, गैप अप ओपनिंग हुई है, यहाँ पे एक gap फॉर्म हुआ है और ओपन लो सेम है। देख सकते हैं बहुत तेजी से मार्केट क्या हुआ, ऊपर गया है, एक मारुबोजू कैंडल फॉर्म हुआ है। तो स्मॉल एसएल के साथ में यहाँ पे क्या हुआ, बहुत अच्छा मूवमेंट देखने को मिला। तो जब कभी भी आपको दिखे, ठीक है, इस तरह का gap, तो आप यहाँ पे बाय साइड में ट्रेड बना सकते हैं एक छोटे से एसएल के साथ में। बट आपको ध्यान क्या देना है कि 915 से 918 तक इसका जो ओपन लो है वो ब्रेक नहीं होना चाहिए। ओके, तो कई बार आपको ये देखने को मिल सकता है। सेम ऐसे ही आप देख रहे हैं, कभी आपको सपोर्ट के नीचे यहाँ पे ओपन हाई देखने को मिलेगा, और सेम चीज यदि क्या हो और 918 तक ब्रेक नहीं हो तो आप वहां पे शॉर्ट सेल का ट्रेड बना सकते हैं, ठीक है। दोस्तों आगे बात करेंगे रनवे gap के बारे में, बट वो बात करेंगे नेक्स्ट वीडियो में। ओके, उसमें आपको बताएंगे ओपन हाई ओपन लो, किस ओपन हाई किस ओपन लो पे आपको ट्रेड करना है, किस पे नहीं करना है डिटेल में। तो इस वीडियो में कोई डाउट होगा, कोई क्वेरी होगा तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं, और नेक्स्ट वीडियो आएगा फिर उसमें आप रनवे gap के बारे में डिटेल में समझ सकते हैं। तो इसको यहीं पे क्लोज करते हैं। आशा करते हैं आज के वीडियो में काफी कुछ सीखने को मिला होगा। कोई डाउट होगा, क्वेरी होगा, आप पूछ सकते हैं। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, और चैनल पे न्यू है तो सब्सक्राइब भी कीजिए। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।